दोस्तो दिव्या अगरवाल टीवी इंडेस्ट्री की फेमस एक्ट्रेस में से एक हैं जो बिग बोस OTT की वीनर भी रह चुकी हैं दोस्तो दिव्या अगरवाल ने अभी हालही में फेमस बिजनेसमैन अपुर्वा पडगाउंगर से एंगेजमेंट कर ली है आज की इस लाइफ इस्टाइल वीडियो में हम बेटुफूल टीवी एक्ट्रेस दिव्या अगरवाल की लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसी बाते बताएंगे जो सायद आप नहीं जानते होंगे तो आप से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा अगर आप दिव्या अगरवाल के फैनत इस वीडियो को लाइक कर दें तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो इनका real name दिव्या गरवाल है और इनका nickname दिव्या है दिव्या प्रोफेशन से एक एक्ट्रेस, model and dancer है दिव्या गरवाल का जनम 4 दिसंबर 1992 को मुंबई महराश्टरा में हुआ था जो साल 2023 के हिसाब स 31 साल की है दोस्तो दिव्या गरवाल ने अपने schooling सेंट जेवियर् करी है और उन्होंने अपने college की पढ़ाई मुंबई University से करी है दोस्तो दिव्या गरवाल ने जर्नलीजम में master's की डिगरी हासिल की है दोस्तो दिव्या गरवाल ने अपने career की सुरुआज साल 2017 में एम टीवी इंडिया के सो इस्पीट्स विला सीजन 10 से करी थी जिसमें वे फर्स्ट runner-up रही थी इसके बाद दिव्या गरवाल अल्ट बाला जी की विब सिरीज पंच बीट में नजर आई जिसके बाद दिव्या गरवाल काफी famous हो गई दोस्तो दिव्या गरवाल ने काफी सारे famous magic वीडियोज में भी काम किया है जिनके नामे बेवफा हमें तुम से प्यार कितना फितरत इश्क निभावा कोई सहरी बाबू और बेचारी दोस्तों इन सब के अलावत दिव्या अगरवाल फेमस टीवी रियालिटी सो बिग बोस OTT की वीनर भी रह चुकी है अब चलिए दोस्तों बात करते हैं दिव्या अगरवाल के फैमली के बारे में दोस्त कर ली है अब चलिए दोस्तों बात करते हैं दिव्या अगरवाल के हाउस के बारे में दोस्तों दिव्या अगरवाल अपने फैमली के साथ मुंबई में रहती हैं जैसा कि आप इन पिक्चर्स में देख सकते हैं अब चलिए दोस्तों बात करते हैं दिव्या अगरवाल के कार कलेक्शन के बारे में दोस्तों दिव्या के पास टाटा अल्टरोज की कार है जिसकी कीमत है 10 लाख रुपे अब चलिए दोस्तों बात करते हैं दिव्या अगरवाल के सैलरी और नेट वर्थ के बारे में तो द प्यूटिफूल टीवी एक्ट्रेस दिविया ग्रवाल के फैनेत इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपने अभी तेक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। थैंक्स फॉर वाचिंग।